तो गोरेपुर में और किलिंग का मामला एक सामने आया है जहां पहन की आदितों से नाराज भाई ने उसका फावड़े से गला काट डरा और हक तो तब हो गई जब उसने खुदी पुलीस को फोन कर कहा कि मैंने अपनी बैंक को मार दिया और मुझे गिर्टार कर लो पता ने कि या पुरा मामला चिलू अता छेतर के रामपु जहर पिशाद रेलवे में कार्यत हैं उनकी छोड़ी बैठी का गाउं के एक लड़के से प्रेम पर सेक्चर रहा था लड़की पहले भी अपने प्रेमी के साथ फरार हो चुकी थी जिसके बार परिवार और ने उसे नवरात में मौसी के घर पे जिया था चैने दिनों पहले लड़की घर लोटी तो उसके प्रेमी ने चुपके दर सिंदूर और मंगल सूत्र बिजवा दिया या बार बड़े भाई को गोविंद को नागवार गुजरी गुरुवात को दिन करें तीन बचे इसी बात को लेकर भाई और बहन में कासुनी के हो गई नरवज भाई ने घर में रखे फावड़े से बहन के गले पर प्रहार कर दिया अस्पताल लड़की की मौत हो गई तो हैरत की बात तो यह है कि बहन की हत्या करने के बाद भाई के चेरे पर कोई भी अफसोस नजर नहीं आ रहा था पहन की लास के पास सही भाई ने पुलीस को 112 नंबर पर पूरे प्रकड़ की जानकारी दी मामले की सूचना मिलते पुलीस मौके पर पहुँच गई और आरोपी गोवित को गिर्वतार कर लिया गावालों के मुदाबिक लड़की पास के ये पब्लिक स्कूल में 11 मी की छात्रा थी उसकी आरोपी परिवार ही नहीं पास पर उसके लोग भी परिशान थी परिवार अनले ने उसे कई बार समझाने की कोशिश की लेकिन बाग कुछ भी मानने को तयार नहीं थी उसकी उम्र भी करीब 18 से वर्थ से कम बता जा रही है तो ये गोरपुर से आरोपुरी का मानना सामने आ रहा है जहां बहन के आज़ों से नाराज भाई ने उसका फावरे से गला काट डला और हैप से बड़ी हैप की बात तो तब है जब उसने कुद ही प्रिस को फोन कर कहा कि मुझे गिरिस्तार कर लीजिए